What is molar mass? तो जानने वाले हैं कि Molar Mass किसको बोलते हैं। तो जैसा कि नाम से पता लग रहा है कि it is a mass of one mole compound. तो वन मोल अगर किसी भी चीज़ का लिया जाए तो उसका जो मास है उसको Molar Mass के नाम से जानते हैं। अब हमें ये पता है कि वन मोल हम किसी भी कंपाउंड का ले रहे हैं तो उसके अंदर Na species होती है। Na का मतलब आवोगाड्रो नंबर के बराबर जो है स्पीसीज है। तो सिंप्लीफाई मैं कर सकता हूँ कि किसी भी कंपाउंड के अगर Na units है तो उनका क्यूमुलेटिव जो मास होता है that is called as Molar Mass, ठीक है, यानी it is mass of one mole compound. अब हम इसको दो कैटेगरी में बांटते हैं। पहली कैटेगरी है ग्राम एटॉमिक मास और दूसरी कैटेगरी है ग्राम मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। ग्राम एटॉमिक मास के बारे में हम तब बात करेंगे जब जो कंपाउंड हम ले रहे हैं वो एटम्स की फॉर्म में हो, यानी कि it is a mass of one mole atoms. Gram molecular mass की बात हम तब करेंगे जब कंपाउंड मॉलिक्यूलर फॉर्म में हो, यानी it is mass of one mole molecule, ठीक। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम ग्राम एटॉमिक मास के बारे में, ठीक है। तो ये क्या है, it is a mass of one mole atoms, यानी किसी भी कंपाउंड में अगर एक मोल एटम पड़े हुए हैं यानी Na atoms पड़े हुए हैं तो उनका मास ये होता है। अब हमें पता है कि वन मोल एटम्स यानी कितने एटम्स होंगे, इतने एटम्स होंगे। मल्टीप्लाई कर दूं मैं इसे मास ऑफ वन एटम से तो ये चीज आ जाएगी। अच्छा, इसको नंबर को मैं आवोगाड्रो नंबर से शॉर्ट में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ और एटॉमिक मास हम प्रीवियस वीडियोस में कर चुके हैं, ए एम यू के बराबर होता है। One M U is equal to one upon N A gram होता है, ठीक है। तो यहाँ से एन ए से एन ए कैंसिल आउट करके मेरे पास सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ जाएगा ए ग्राम, यानी ये ए ग्राम क्या है, ग्राम एटॉमिक मास, या इसी को हम क्या बोलते हैं, Molar Mass, ठीक है। तो जैसे फॉर द एग्जांपल मैंने कंपाउंड लिया हीलियम, हीलियम का मास नंबर है फोर, तो एटॉमिक मास निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इस फोर के साथ यूनिट लगा देते हैं एम यू, तो ये एटॉमिक मास बन जाएगा। और यदि हम ग्राम एटॉमिक मास निकालना चाह रहे हैं या Molar Mass निकालना चाह रहे हैं तो इस फोर के साथ मैं ग्राम यूनिट लगा दूंगा तो ये बन जाएगा ग्राम एटॉमिक मास या Molar Mass, ठीक है। अगर मैं O2 molecular form की बात करता हूं, अगर O2 का मॉलिक्यूलर मास पूछा जाए तो दिस इज 32 MU, ठीक है, Molecular Mass हम MU में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास पूछ लिया जाए या Molar Mass पूछ लिया जाए तो हम सिंपली क्या करते हैं, 32 के साथ हम ग्राम यूनिट में यूज कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो हमारे पास एक फार्मूला है कि अगर हमें नंबर ऑफ मोल निकालने हैं, ठीक है, तो इसका फार्मूला है कि वेट ऑफ सैंपल लेना पड़ेगा ग्राम में, डिवाइडेड बाय Molar Mass करना पड़ेगा ग्राम में, ठीक है। तो ये फार्मूला है N is equal to W upon capital M। W आप वेट समझ गए कंपाउंड का, M यहाँ पे Molar Mass है, ठीक है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन कर रहे हैं, अगर हम 96 ग्राम ओजोन लेते हैं, ठीक है, तो how many moles are there. तो सबसे पहला काम हम ये करेंगे कि इसका Molar Mass निकाल लेंगे।
तो Molar Mass हम कैसे निकालेंगे इसका, तीन ऑक्सीजन है तो थ्री इंटू एक ऑक्सीजन के लिए सिक्सटीन लेते हैं तो ये फोर्टी एट ग्राम इसका मास आ जाएगा। अब सैंपल जो दिया हुआ है, सैंपल का वेट, इस सैंपल के वेट को मैं अगर डिवाइड कर दूं Molar Mass से तो मैं इससे जो मुझे मिलेगा वो मोल्स मिलेंगे। तो मोल हमारे पास आ गए दो। तो ओजोन सैंपल में दो मोल हैं और अगर आगे पूछ लिया जाए कि how many molecules are there, ठीक है, तो हमें पता है कि one mole always contains N A species यानी एन ए मॉलिक्यूल, ठीक है। तो टू मोल जो है यूनिटरी मेथड से कितने हो जाएंगे, two N A molecule. N A को मैं लिख देता हूँ six point zero two two into ten to the power twenty three, ये ओजोन मॉलिक्यूल हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है।